भजन सहिता अध्याए 51 भजन सहिता अध्याए 51 हे परमेश्वर अपनी करुणा के अनुसार मुझ पर अनुग्रह कर अपनी बड़ी दया के अनुसार मेरे अपराधों को मिटा दे मुझे भली भाती धो कर मेरा अधर्म दूर कर और मेरा पाप चुड़ा कर मुझे शुद्ध कर मैं तो अपने अपराधों को जानता हूँ और मेरा पाप निरंतर मेरी दुष्टी में रहता है मैंने केवल तेरे ही विरुद्ध पात किया है और जो तेरी दुष्टी में बुरा है वही किया है ताकि तू बोलने में धर्मी और न्याय करने में निश्कलंक ठेरे। देख मैं अधर्म के साथ उत्पन्न हुआ और पाप के साथ अपनी माता के गर्भ में पड़ा। देख तू रधे की सच्चाय से प्रसन होता है और मेरे मन ही में क्यान सिखाएगा। जुफा से मुझे शुद्ध कर तो मैं पवित्र हो जाओंगा। मुझे धो और मैं हिम से अधिक श्वेत बनूँगा। मुझे हर्ष और आनंध की बाते सुना। जिससे जो हड्डिया तुने तोड़ डाली है वह मगन हो जाए। और अपना मुख मेरे पापों की ओर से फेर और मेरे सारे अधर्म के कामों को मिटा डाल। हे पर्मिशर मेरे अंदर शुद्धमन उत्पन न कर। और मेरे भीतर स्थिरात्मा नए सीरे से उत्पन न कर। मुझे अपने सामने से निकाल न दे। और अपनी पवित्रात्मा को मुझे अलग न कर। अपने की हुए आत्मा दे कर मुझे सम्हाल, तब मैं अप्राधियों को तेरा मार्ग सिखाऊंगा, और पापी तेरी ओर फिरेंगे, हे परमिश्वर, हे मेरे उद्धार करता परमिश्वर, मुझे हत्या के अप्राध से छुडा ले, तब मैं तेरे धर्म का जयजेकार करने पौँगा, हे प् परमिश्वर के योग्य बलिदान है, हे परमिश्वर, तू तूटे और पीसे हुए मन को तुच्छ नहीं जानता, प्रसन होकर स्रियोन की भलाई कर, ये रुश्लेम की शहरपना को तू बना, तब तू धर्म के बलिदानों से अर्थात सर्वांग पश्चु के हुंबली से प्रसन होगा, तब लोग तेरी वेदी पर बैल चड़ाएंगे, भजन सहेता अध्याय बावन, भजन सहेता अध्याय बावन, हे वीर, तू बुराई करने पर क्यो घमंड करता है, परमिश्वर की करुणा तो अनंत है, तेरी जीब केवल दुष्टता गढ़ती है, सानधरे हुए अस्तूरे की नाई वह चल का काम करती है, तू भलाई से बढ़कर पुराएं में और धर्म की बात से बढ़कर जूट से प्रिती रखता है, हे चली जीब, तू सब विनाश करने वाले बातों से प्रसन रहती है, निश्चे परमिश्वर तुझे सदा के लिए नाश कर देगा, वह तुझे पकड़कर तेरे डेरे से निकाल देगा, और जीवतों की लोग से तुझे उखाड डालेगा, तब धर्मी लोग इस घटना को देखकर डर जाएंगे, और यह कहे कर उस पर हासेंगे, कि देखो, यह वही पुरुश है, जिसने परमिश्वर को अपनी श जलपाई के से वुरुख्ष के समान हूँ, मैंने परमिश्वर की करुणा पर सदा सरवदा के लिए भरोसा रखा है, मैं तेरा धन्यवाद सरवदा करता रहूंगा, क्योंकि तु ही ने यह काम किया है, मैंने तेरे ही नाम की बाठ जो ही है, और जो होता रहूंगा, क्योंक परमेश्वर है ही नहीं, वे बिगड गए, उन्होंने कुटिलता के गिनोंने काम किये है, कोई सुकर्मी नहीं, परमेश्वर ने स्वर्गपर से मनुशों के उपर दुष्टी की, ताकि देखे कि कोई बुद्धी से चलने वाला, वा परमेश्वर को पूछने वाला है की नह जो मेरे लोगों को ऐसे खाते हैं, जैसे रोटी और परमेश्वर का नाम नहीं लेते, वहां उन पर भै छा गया, जहां भै का कोई कारण न था, क्योंकि यहवा ने उनकी हड्डियों को जो मेरे विरुद्ध छावनी डाले पड़े थे, तीतर भीतर कर दिया, तुने तो उन् भला होता कि इसरायल का पुरा उद्धार सियोन से निकलता, जब परमेश्वर अपनी प्रजा को बंधुवाई से लवटा ले आएगा, तब याकूब, मगन और इसरायल आनंदित होगा, भजन सहिता अध्याय चौपन हे परमेश्वर अपने नाम के द्वारा मेरा उद्धार कर, और अपने पराक्रम से मेरा न्याय कर, हे परमेश्वर मेरी प्रार्तना सुन ले, मेरे मुह के वच्रों की ओर कान लगा, क्योंकि परदेशी मेरे विरुद्ध उठे है, और बलातकारी मेरे प्रान के ग्रहक मेरे प्रानों के संभालने वालों के संग है, वह मेरे द्रोहियों की बुराई को उन्ही पर लौटा देगा, हे परमिश्वर अपनी सच्चाई के कारण उन्हें विनाश कर, मैं तुझे स्वेच्छा बली चड़ाओंगा, हे यहोवा, मैं तेरे नाम का धन्यवाद करूँगा क्योंकि यह उत्तम है, क्योंकि उसने मुझे सब दुखों से चुड़ाया है, और मैं अपने सत्रों पर दुष्टी करके संतुष्ट हुआ हूँ, भजन सहिता अध्याय पच्पन, भजन सहिता अध्याय पच्पन, हे परमिश्वर मेरी प्रातना की ओर कान लगा, और मेरी गिलगड़ाहट से मुहनमोड, मेरी ओर ध्यान देकर मुझे उत्तर दे, मैं चिंता के मारे छटपटाता हूँ, और व्याकूल रहता हूँ, क्योंकि शत्रु, कोलाहल और दुष्टो उपद्रव कर रहे हैं, क्योंकि वे मुझ पर दोशर ओपन करते हैं, और क्रोध में आक कारन मेरे रोय रोय खड़े हो गए है, और मैंने कहा, भला होता कि मेरे कबुतरके से पंख होते, तो मैं उड़ जाता, और विश्राम पाता, और देखो, फिर तुम्हे उड़ते उड़ते दूर निकल जाता, और जंगल में बसेरा लेता, मैं प्रचंड बयार और आंधी के जोकेक से किसी शरंस्थान में भाग जाता। हे प्रभु, उनकी सत्यानाशकर और उनकी भाशा में गड़बड़ी डाल, क्योंकि मैंने नगर में उपद्रव और जगड़ा देखा है। प्रभु, उनकी नामधराई करता है, वह शत्रु नहीं था, नहीं तो मैं उसको सहे लेता। जो मेरे विरुद्ध बढ़ाय मारता है, वह मेरा बैरी नहीं है, नहीं तो मैं उससे छिप जाता, परंतु वह तो तू ही था, जो मेरी बराबरी का मनुष्य, मेरा परम्मित्र और मेरी जान पहचान का था, हम दोनों आपस में कैसी मीठी मीठी बाते करते थे, हम भीड के साथ परमिशुर के भवन को जाते थे, उनको मुरुत्यों अचानक आदबाए, वे जीवी थी अधोलोप में उतर जाए, क्योंकि उनके घर और मन दोनों में बुराया और उत्पात भर परंतु मैं तो परमिशुर को पुकारूंगा, और यहोवा मुझे बचा लेंगा, सांच को, भोर को, दो पहर को, तीनों पहर में मैं दोहा ही दूंगा, और करहातार होंगा, और वह मेरा शब्द सुन लेगा, जो लड़ाई मेरे विरुद्ध मची थी, उससे उसने मुझे कुशल के साथ बचा लिया है, उन्होंने तो बहुतों को संग लेकर मेरा सामना किया था, परमिशुर जो आदी से विराजमान है, यह सुनकर उनको उतर देगा, ये वे है, जिनमें कोई परिवर्तन नहीं, और उनमें परमिशुर का भय है ही नहीं, उसने अपने मेल रखने वालों पर भी हाथ छोड़ा है, उसने अपनी वाचा को तोड़ दिया है, उसके मुह की बाते तो मक्खन किसी चिकनी थी, परंतु उसके मन में लढ़ाई की बाते थी, उसके वचन तेल से अधिक नरम तो थे, परंतु नंगे तलवार थी, अपना बोज यहवा पर डाल दे वह तुझे संभालेगा, वह धर्मी को कभी डामा डोल होने न देगा, परंतु हे परमिश्वर, तु उन लोगों को विनाश के गड़े में गिरा देगा, हत्यारे और छली मनुष अपनी आधिहायू तक भी जीवित न रहेंगे, परंतु मैं तुझ पर भरोसा रखे रहू वह दिन भर लड़कर मुझे सताता है, मेरे दुरही दिन भर मुझे निगलना चाहते है, क्योंकि जो लोग अभिमान करके मुझे से लड़ते है, वह बहुत है, जिस समय मुझे डर लगेगा, मैं तुझ पर भरोसा रखूंगा, परमिश्वर की साहता से मैं उसके वच्चन लगा लगा कर मरोडते रहते है, उनकी सारी कलपनाएं मेरी ही बुराई करने की होती है, वे सब मिलकर इकटे होते है, और छिपकर बैठते है, वे मेरे कदमों को देखते भालते है, मानो वे मेरे प्रानों की घात में ताक लगाय बैठे हो, क्या वे बुराई करके भी बच हे परमिश्वर अपने क्रोध से देश-देश के लोगों को गिरा दे, तु मेरे मारे मारे फिरने का हिसाब रखता है, तु मेरे आसों को अपनी कुप्पी में रख ले, क्या उनकी चर्चा तेरी पुष्टक में नहीं है, तब तो जिस समय मैं पुकारूंगा उससी समय मेरे चत्रो उल्टे फिरेंगे। यह मैं जानता हूँ कि परमिश्वर मेरी ओर है। परमिश्वर की सहयता से मैं उसके वच्चन की प्रशंसा करूँगा। परमिश्वर के सामने जीवतों के उजियाले में चलू फिरू। सब कुछ सिद्ध करता है। परमिश्वर स्वर्ग से भेज कर मुझे बचा लेंगा। जब मेरा निगलने वाला निंदा कर रहा हो। तब परमिश्वर अपनी करूना और सच्चाई प्रगट करेगा। मेरा प्रान सिहों के बीच में है। मुझे जलते हों के बीच में लेटना पड़ता है। अर्थात ऐसे मनुष्वों के बीच में जिनके दात बर्ची और तीर है और जिनकी जीब तेज तलवार है। हे परमिश्वर तू स्वर्ग के ऊपर अतिमहान और तेजुमय है। तेरी महिमा सारी प्रुथवी के ऊपर फैल जाए। उन्होंने मेरे पैरों के लिए जाल है। मैं गाओंगा वरन भजन किरतन करूंगा। हे मेरी आत्मा जाग जा। हे सारंगी और विना जाग जाओ। मैं भी पहब हटते ही उठ जाओंगा। हे प्रभु मैं देश के लोगों के बीच तेरा धन्यवात करूंगा। मैं राज्यराज के लोगों के बीच तेरा भज फिके उपर फैल जाए। उनमें सरपकासा वीश है। वे उस नाक के समान हैं जो सुनना नहीं चाहता। और सपेरा कैसी ही निपुंता से क्योन मंत्र पढ़े तो भी उसकी नहीं सुनता। हे परमिश्वर उनके मुह में से दातों को तोड़ दे। हे यहवा उन जवान सिहों की दाड़ों को उखार डा वे घुलकर बहते हुए पानी के समान हो जाए। जब वे अपने तीर चड़ाए तब तीर मानों दो टुकडे हो जाए। वे घुलकर नाश हो जाता है। और स्त्री के गिरे हुए गर्भ के समान हो। जिसने सुरज को देखा ही नहीं। उससे पहले कि तुम्हारी हड्डिय में काटो की आँच लगे, वह हरे और जले दोनों को पवंडर से उडा ले जाएगा। धर्मी ऐसा पल्टा देखकर आनंदित होगा। वह अपने पाव दुष्टों के लोहों में दोएगा। तब मनुष कहने लगेंगे निश्च धर्मी के लिए फल तो है, निश्च परम प्रुथ्वी पर न्याय करता है। लोग मेरे विरुद्ध इकटे होते हैं, वह मुझ निर्दोश पर दवड़े दवड कर लड़ने को तयार हो जाते हैं। मुझ से मिलने के लिए जाग। उठ और यह देख, हे सिनाव के परमेश्वर यहोवा, हे इसरायल के परमेश्वर, सब अन्य जाती वालों को दंड़ देने के लिए जाग। किसी विश्वास्गाती अत्याचारी पर अनुग्रह न कर। वे लोग सांच को लटकर कुट्टे किनाई गुराते हैं, और नगर के चारो ओर गुमते हैं। देख, वे डकारते हैं, उनके मुह के भीतर तलवारे हैं, क्योंकि वे कहते हैं कि कौन सु तु सब अन्यजातियों को ठटे में उड़ाएगा, हे मेरे बल, मुझे तेरी ही आस होगी, क्योंकि परमिश्वर मेरा उचा गड़ है, परमिश्वर करूना करता हुआ मुझ से मिलेगा, परमिश्वर मेरे द्रोहियों के विशे मेरी इच्छा पूरी कर देगा, उन्हें ग जूट बूलने की कारण अभिमान में फसे हुए पकड़े जाए, जल्यलाहट में आकर उनका अंतकर, उनका अंतकर दे, ताकि वे नश्ट हो जाए, तब लोग जानेंगे कि परमिश्वर याकुप पर बरनपुत्वी की छोर तक प्रभुता करता है, वे सांच को लटकर कु और भुर को तेरी करुणा का जयजेकार करूँगा, क्योंकि तु मेरा उचा गढ़ है, और संकट के समय मेरा शरंस्थान ठहरा है, हे मेरे बल मैं तेरा भजन गाऊंगा, क्योंकि हे परमिश्वर तु मेरा उचा गढ़ और मेरा करुणा मैं परमिश्वर है, भजन सहिता अ तुने भूमी को कमपाया और फाल डाला है, उसके दरारों को भर दे, क्योंकि वह डगमगा रही है, तुने अपनी प्रजा को कठिन दुख भुखताया, तुने हमें लडखडा देने वाला दाकमधु पिलाया है, तुने अपने डरवयों को जंडा दिया है, कि वह सच्चाई के कारण फहराया जाए, तु अपने दहिने हाथ से बचा, और हमारी सुन ले, कि तेरे प्रिये छुडाया जाए, परमिश्वर पवित्रता के साथ बोला है, मैं प्रफुलित हूंगा, मैं शकेम को बाट लूंगा, और सुकोत की तराई को नपवाऊंगा, गिलाद मेरा है, मनश्य भी मेरा है, और इफ्रायम मेरे सिर का टोप, यहुदा मेरा राजदंड है, मोब मेरे धोने का पात्र है, मैं एदोम पर अपना जूता फेकूंगा, हे पलिष्टिन मेरे ही कारण जैजेकार कर, मुझे गड़वाले नगर में कोन पहुचाएंगा, एदोम तक मेरी अ पहुआ चुटकारा व्यर्थ होता है, परमिश्वर की साहता से हम वीर्था दिखाएंगे, क्योंकि हमारे विद्रोहियों को वही रौन देंगा, भजन सहिता अध्याय 61, हे परमिश्वर मेरा चिल्लाना सुन, मेरी प्रातना की ओर ध्यान दे, मुर्छा काते समय, मैं पृत और शत्रु से बचने के लिए उचा गड़ है, मैं तेरे तंबु में युगान युग बना रहूंगा, मैं तेरे पंखो की ओट में शरन लिये रहूंगा, क्योंकि है परमिश्वर, तुने मेरी मननते सुनी है, जो तेरे नाम के डरवये है, उनका सा भाग तुने मुझे द दिया है, तु राजा की आयू को बहुत बढ़ाएगा, उसके वर्ष पीड़ी-पीड़ी के बराबर होंगे, वह परमिश्वर के सन्मुख सदा बना रहेगा, तु अपनी करुणा और सच्चाय को उसकी रक्षा करने के लिए ठहरा रखेंगा, और मैं सरवदा तेरे नाम क भजन का कर अपनी मननते हर दिन पूरी किया करूंगा, भजन सहिता अध्याय बासट, सच्मुच मैं चुपचाप होकर परमिश्वर की ओर मन लगाए हूँ, मेरा उद्धार उसी से होता है, सच्मुच वही मेरी चट्टान और मेरा उद्धार है, वह मेरा गड़ है, मैं बह करते रहोगे, कि सब मिलकर उसका घात करो, वह तो जुकी हुई भीत, वह गिरते हुए बाड़े के समान है, सच्मुच वह उसको उसके उचे पद से गिराने की सम्मती करते है, वह जूट से प्रसंद रहते है, मुह से तो वह आशिर्वा देते, पर मन में कोशते है, है मेरे परमेश्वर के सामने चुपचाब रहा, क्योंकि मेरी आशा उसी से है, सच्मुच वही मेरी चटान और मेरा उद्धार है, वह मेरा गड़ है, इसलिए मैन डिगूंगा, मेरे उद्धार और मेरी महमा का आधार परमेश्वर है, मेरी दुढ़ चटान और मेरा शरंस्थान परमेश्वर है। हे लोगों हर समय उस पर भरोसा रखो। उससे अपने मन की बाते खोल कर कहो। परमेश्वर हमारा शरन स्थान है। सचमुच नीच लोग तो अस्थाई और बड़े लोग मिथ्या ही है। तौल में वे हलके निकलते हैं। वे सब के सब सास से भी हलके हैं। अंधे करने पर भरोसा मत रखो और लूट पाट करने पर मत फूलो। चाहे धन संपत्ति बढ़े तो भी तुम उस पर मन न लगाना। परमेश्वर ने एक बार कहा है और दो बार मैंने यह सुना है कि सामर्थ परमेश्वर का है और हे प्रभु करुना भी तेरी ही है क्यों मेरा परमेश्वर है मैं तुझे यतन से धूंडूंगा सुखी और निरिजल उसर भुमी पर मेरा मन तेरा प्यासा है मेरा शरीर तेरा अती अभिलाशी है इस प्रकार से मैंने पवित्रस्थान में तुझ पर दुरुष्टी की कि तेरी सामर्थ और महिमा को देखो क्योंकि तेरी करुणा जीवन से भी उत्तम है मैं तेरी प्रशन सा करूँगा इसी प्रकार मैं जीवन भर तुझे धन्य कहतार होँगा और तेरा नाम लेकर अपने हाथ उठाऊँगा मेरा जीव मानो चर्बी और चिकने भोजन से तुप्त होगा और मैं जैजेकार करके तेरी प्राया में जैजेकार करूँगा मेरा मन तेरे पीछे पीछे लगा चलता है और मुझे तु तु अपने दहने हाथ से थामे रहता है परंतु जो मेरे प्रान के खोजी है वे पृत्वी के नीचे के स्थानों में जा पड़ेंगे वे तलवार से मारे जाएंगे और गिदरो परन्तु राजा परमेश्वर के कारण आनन्दित होगा। जो कोई परमेश्वर की शपत खाए वह बढ़ाई करने पाएगा। परन्तु जूट बोलने वालों का मुह बंद किया जाएगा। उलड से मेरी आड हो। उन्होंने अपनी जीप को तलवार के नाई तेज किया है। और अपने कड़वे वचनों के तीरों को चड़ाया है। ताकि जिपकर खरे मनुशों को मारे। वे निडर होकर उसको अचानक मारते भी है। वे बुरे काम करने को ही याव बानते है। वे अपने लगाने के विशय बाच्चित करते हैं और कहते हैं कि हमको कौन देखेगा। वे गुटिलता की युकती से निकलते हैं और कहते हैं कि हमने पकी युकती खोच कर निकाली है। एक-एक कममान और व्रधय अथाह है। परंतु परमिश्वर उन्पर तीर चलाएगा। वे अचानक घायल हो जाएंगे, वे अपने ही वचनों के कारण ठोकर खाकर किरुपढेंगे, जितने उन पर दुष्टी करेंगे, वे सब अपने अपने सीर्ख लाएंगे, और सारे लोग डर जाएंगे, और परमिशर के कामों का बखान करेंगे, और उसके कारेकरम को भली भ भजन सहिता अध्याय 65, हे परमिशर, सियोन में स्तूती तेरी बाट जो होती है, और तेरे लिए मन्नते पूरी की जाएगे, हे प्रात्ना के सुनने वाले, सप्रानी तेरे ही पास आएंगे, अधर्म के काम मुझ पर प्रबल हुए है, हमारे अप्राधों को तू ढपतेगा क्या ही धन्य है वह जिसको तू चून कर अपने समीप आने देता है, कि वह तेरे आंगनों में वास करें, हम तेरे भवन के अर्था तेरे पवित्र मंदिर के उत्तम उत्तम पदार्थों से तुप्त होंगे, हे हमारे अधर करता परमिश्वर, हे प्रुत्वी के सब दूर द देटाका से हुए अपनी सामर्थ से परोतों को स्थीर करता है, तू समुद्र का महाशब्द, उसकी तरोंगों का महाशब्द और देश-देश के लोगों का कोलाहल शान्त करता है, इसलिए दूर-दूर के देशों के रहने वाले तेरे चिन्न देख कर डर गए है, तू दू को तयार करके मनुषों के लिए अन्न को तयार करता है, तू रेवारियों को भली भाती सिंचता है, और उसमें बीचमी की मिट्टी को बैठाता है, तू भूमी को मेहसे नरम करता है, और उसकी उपच पर आशिश देता है, अपनी भलाई से भरे हुए वर्ष पर तून चराया भेड़ भकरियों से भरी हुई है, और तराया अन्न से ढपी हुई है, वे जैजेकार करती और गाती भी है, भजन सहीता अध्याय सैसट ये सारे पूत्वी के लोगों, परमिश्वर के लिए जैजेकार करो, उसके नाम की महिमा का भजन गाओ, उसकी स्तूती करते हुए उसकी महिमा करो, परमिश्वर से कहो कि तेरे काम क्या ही भयानक है, तेरी महासामर्थ के कारण, तेरे शत्रु, तेरी चापलुसी करेंगे, सारी पूत्वी के लोग तुझे दंडवत करेंगे और तेरा भजन गाएगे वे तेरे नाम का भजन गाएगे आओ परमेश्वर के कामों को देखो वह अपने कार्यों के कारण मनुष्यों को भाययोग्य देख पड़ता है उसने समुद्र को सुकी भूमी कर डाला वे महानद म पावपा पार उत्रे वहां हम उसके कारण आनंदित हुए वह अपने पराक्रम से सरवदा प्रभूता करता है और अपनी आँखों से जाती-जाती को ताकता है हटी ले अपने सिर न उठाए हे देश-देश के लोगों हमारे परमिश्वर को धन्ने कहो और उसकी स्तूती मे राग उठाओ, वही है जो हमको जीवित रखता है और हमारे पाव को टलने नहीं देता, क्योंकि है परमिश्वर, तुने हमको जाचा, तुने हमें चांदी किनाई ताया था, तुने हमको जाल में फसाया और हमारे कटी पर भारी बोज बान्धा था, तुने घुर चड़ों को हमारे सिरों के उपर से चलाया हम आग और जल से होकर गए तो थे परंतु तुने हमको उबार के सुक से भर दिया है मैं होंबली लेकर तेरे बहौन में आऊंगा मैं उन मननतों को तेरे लिए पूरी करूंगा जो मैंने मुह खोल कर मानी और संकट के समय कही थी मैं तुझे मोटे पशों के होंबली मेंडो के चरबी को धूप समय चढ़ाऊंगा मैं बक्रो समेद बैल चढ़ाऊंगा हे परमिश्वर सब दरवयों आकर सुनो मैं बताऊंगा कि उनसने मेरे लिए क्या क्या किया है मैंने उसको पुकारा और उसी का गुनवादन मुझ से हुआ यदि मैं मन में अनर्थबाद सोचता तो प्रभू मेरी न सुनता परंतु परमिश्वर ने तो सुना है उसने मेरी प्रार्थना की ओर ध्यान दिया है धन्य है परमिश्वर जिसने न तो मेरी प्रार्थना अंसुनी की और उन मुझसे अपनी करुणा दूर कर दी है भजन सहीता अध्याय सैसट परमेश्वर हम पर अनुग्रह करे और हमको आशिश दे वह हम पर अपने मुख का प्रकाश चमकाए जिससे तेरी गती पृत्वी पर और तेरा की अहुआ उधार सारे जातियों में जाना जाए हे परमेश्वर देश देश के लोग तेरा धन्यवाद करे देश देश के सब लोग तेरा धन्यवाद करे राज़ रज्य के लोग आनंद करे और जैजिकार करे क्योंकि तू देश देश के लोगों का न्याय धर्म से करेगा और पुत्विके राज्य राज्य के लोगों की अगुवाई करेगा हे परमेश्वर देश देश के लोग तेरा धन्यवाद करे देश देश के सब लोग तेरा धन्यवाद करे भूमी ने अपनी उपज दी है परमेश्वर जो हमारा परमेश्वर है वह हमें आशिश देगा और पुठ्वी के दुर्दूर के देशों के सब लोग उसका भह मानेंगे भजन सहिता अध्याय 68 परमेश्वर उठे उसके शत्रू तितर वित्तर हो और उसके बैरी उसके सामने से भाल जाए जैसा धुआ उड़ जाता है वैसे ही तू उनको उड़ा दे जैसा मोम आग के आज से भीघल जाता है वैसे ही दुष्ट्र लोग परमेश्वर की उपस्तिती से नाशो परंतु धर्मी आनंदित हो, वे परमेश्वर के सामने प्रफुलित हो, वे आनंद में मगन हो, परमेश्वर का गीत गाओ, उसके नाम का भजन गाओ, जो निरजल देशों में सवार होकर चलता है, उसके लिए सड़क बनाओ, उसका नाम याहा है, इसलिए तुम उसके सामने प्रफुलित हो, परमेश्वर अपने पवित्र धाम में अनाथों का पिता और विद्वाओं का न्याई है, परमेश्वर अनाथों का घर बसाता है, और बंधों को छुड़ा कर भाग्यवान करता है, परंतु हटीलों को सुखी भूमी पर रहना पड़ता है, हे परमेश्व जब तू अपनी प्रजा के आगे-ागे चलता था, जब तू निर्जल भूमी में सेना समय चला, तब पूत्वी काप उठी, और आकाश भी परमिश्वर के सामने टपकने लगा, उधर सिने परवत, परमिश्वर, हाँ, इस्राइल के परमिश्वर के सामने काप उठा, हे परम तू ने अपनी भलाई से दिन जन के लिए तैयारी किया है, प्रभवाग्या देता है, तब शुप समाचार सुनाने वालों की बड़ी सेना हो जाती है, अपनी अपनी सेना समेत, राजा भागे चले जाते है, और ग्रुहस्थीन लूट को बाट लेती है, क्या तुम जालों के बीच लेट जाओगे, और ऐसी कबूतरी के सरीके होंगे, जिसके पंक चांदी से, और उसके पर पीले सोने से मढ़े हुए हो, जब सर्वशक्तिमान ने उसमें राजाओ को तित्तर वित्तर किया, तब मानो शलमोन परवत पर हीम पड़ा, बाशान का पहाड परम परमिश्वर ने अपने वास के लिए चाहा है, वहां यहोवा सदा वास किये ही रहेगा, परमिश्वर के रत बिस हजार, बरन हजारों से हजार है, प्रभु उनके बीच में है, जैसे वह सिनय पवित्रस्थान में है, तु उचे पर चढ़ा, तु लोगों को बंधुआए म ले गया, तुने मनुश्वर से बरन हटिले मनुश्वर से भी भेटे ली, जिससे यहाँ परमिश्वर उनमें वास करे, धन्य है प्रभु जो प्रति दिन हमारा बोज उठाता है, वही हमारा उद्धार करता परमिश्वर है, वही हमारे लिए बचाने वाला परमिश्वर ठ निश्च परमेश्वर अपने शत्रूं के सिर पर और जो अधर्म के मारग पर चलता रहता है उसके बाल भरे चोंडे पर मार मार के उसे चूर करेगा। गाने वाले आगे आगे और तारवाले बाजो के बजाने वाले पीछे पीछे के चारों और कुमारिया डप बजाती थी। हे परमेश्वर जो कुछ तुने हमारे लिए किया है उसे दुढ़कर। तेरे मंदिर के कारण जो यरुशले में है राजा तेरे लिए भेट ले आएंगे। नरकंटों में रहने वाले बनेल पश्यों को सांडों के जुंडों को और देश-देश के बच्छों को जड़कते। वे चांदी के टुकड़े लिए हुए प्रणाम करेंगे। जो लोग युद्ध से प्रसन रहते हैं उनको उसने तित्तर बित्तर किया है। मिस्र से रईस आएंगे। कुशी अपने हाथों को परमेश्वर की और फूर्ती से फैलाएंगे। हे पूर्ती पर के राजजराज्य के लोगो परमेश्वर का गीत गाओ, प्रभू का भजन गाओ, जो सबसे उचे सनाता स्वर्ग में सवार होकर चलता है। देखो, वह अपनी वानी सुनाता है, वह गंभिरवानी शक्तिशाली है। परमेश्वर की सामर्थ की स्तूती करो, उसका प्रताप इसरायल पर छाया हुआ है, और उसकी सामर्थ आकाश मंडल में है। हे परमेश्वर, तु अपने पवित्र स्थानों में भाययोगे है। इसरायल का परमेश्वर ही अपनी प्रजा को सामर्थ और शक्ति का देने वा मैं बड़े दलदल में धसा जाता हूं और मेरे पैर कही नहीं रुखते। मैं गहिरे जल में आ गया और धारा में डूबा जाता हूं। मैं पुकारते पुकारते ठक गया। मेरा गला सुख गया है। अपने परमिश्वर की बाट जो होते जो होते मेरी आखे रह गई है। जो जो मैंने लूटा नहीं, वह भी मुझको देना पड़ा, हे परमशर, तू तो मेरी मूडता को जानता है, और मेरे दोश तुझ से छिपे नहीं है, हे प्रभु, हे सिनाओ के हुआ, जो तेरी पाठ जो होते है, उनकी आशा मेरे कारण न तूटे, हे इस्राइल के परमशर, जो तुझे ढूंते है, उनका मुह मेरे कारण काला न हो, तेरी ही कारण मेरी निंदा हुई है, और मेरा मुह लज्जा से धपा है, मैं अपने भाईयों के सामने अजनबी हुआ, और अपने सगे भाईयों की दुरुष्टी में परदेश इठहरा हूँ, क्योंकि मैं तेरे उनके निमित जलते जलते भस्म हुआ, और जो निंदा वे तेरी करते है, वही निंदा मुझको सहनी पड़ी है, जब मैं रोकर और उपवास करके दुख़ उठाता था, तब उससे भी मेरी नामधराई ही हुई, और जब मैं टाट का वस्त्र पहिने था, तब मेरा दुरु उनमें चलता था, फाटक के पास बैठने वाले मेरे विशे बाचित करते हैं, और मदीरा पीने वाले मुझपर लगता हुआ गीत गाते हैं, परन्तु हे यह हुआ, मेरी प्रार्तना तो देरी प्रसनता के समय में हो रही है, हे परमेश्वर अपनी करुना की बहुतायत से औ और अपने बचाव की अपनी सच्ची प्रतिग्या की अनुसार मेरी सुन ले, मुझको दलदल से भी उबार, कि मैं धस न जाओ, मैं अपने बैरियों से और गहिरे जल में से बच जाओ, मैं धारा में डूब न जाओ, और मैं गहिरे जल में डूब मरू, और पाताल का मुह म मेरे उपर बंद न हो, हे यह हुआ, मेरी सुन ले, क्योंकि तेरी करुणा उत्तम है, अपनी दया की बहुतायत के अनुसार मेरी ओर ध्यान दे, और अपने दास से अपना मुह न मूड, क्योंकि मैं संकट में हूँ, हुर्ती से मेरी सुन ले, मेरे निकटा कर मुझे छुडा मेरी नामधराई, और लज्जा, और अनादर को तू जानता है, मेरे सब दो ही तेरे सामने है, मेरा रध है, नामधराई के कारण फट गया, और मैं बहुत उदास हूँ, और मैंने किसी तरस खाने वाले की आशा तो की, परन्तु किसी को न पाया, और शांती देने वाले परन्तु कोई न मिला, और लोगों ने मेरे खाने के लिए इंदरायन दिया, और मेरी प्यास बुझाने के लिए मुझे सिरका पिलाया, उनका भोजन उनके लिए फंदा हो जाए, और उनके सुख के समय जाल बन जाए, उनकी आखों पर अंधेरा चा जाए, ताकि वे देख न सके, और तु उनकी कटी को निरंतर कमपाता रहा, उनके उपर अपना रोश भढ़का, और तेरे क्रोध की आच उनको लगा ले, उनकी च्छावनी उजड़ जाए, उनके डेरों में कोई न रहे, क्योंकि जिसको तुने मारा, वे उसके पीछे पड़े है, और जिनको धर्मियों के संग लिखा न जाए, परन्तु मैं तो दुखी और पिडिद हूँ, इसलिए हे परमिश्वर तु मेरा उद्धार करके मुझे उचे स्थान पर बैठा, मैं गीत का कर तेरे नाम की स्तूति करूँगा, और धन्यवात करता हुआ तेरी बढ़ाई करूँगा, य क्योंकि यहुआ दरिद्रों की और कान लगाता, और अपने कानों को जो बंधू है तुच्छ नहीं जानता, स्वर्ग और पृत्वी उसकी स्तूति करें, और समुद्र अपने सब जीव जनतू समेत उसकी स्तूति कर, क्योंकि परमिश्वर स्वियों का उद्धार करेगा, और यहुदा के नगरों को फिर बसाएंगा, और लोग फिर वहां बसकर उसके अधिकारी हो जाएंगे, उसके दासों का वंच उसको अपने भाग में पाएगा, और उसके नाम के प्रेमी उसमें वास करेंगे. भजन सहिता अध्याय सत्तर, हे परमिश्वर मुझे चुड़ाने के लिए हे यहुवा, मेरी सहिता करने के लिए फूर्ति कर, जो मेरे प्रान के खोजी है, उनकी आशा तूटे, और मुह काला हो जाए. जो मेरी हानी से प्रसन होते हैं, वे पीछे हटाए और निरादर किये जाए, जो कहते हैं आहा, आहा, वे अपनी लज्जा के मारे उल्टे फेरे जाए, जितने तुझे दोणते हैं, वे सब तेरे कारण हर्शित और आनंदित हो, और जो तेरा उद्धार चाहते हैं, वे निरं विलंब नकर, भजन सहिता अध्याए 71, हे हुआ, मैं तेरा शर्नागत हूँ, मेरी आशा कभी तूटने न पाए, तू तो धर्मी है, मुझे छुडा और मेरा उद्धार कर, मेरी ओर कान लगा, और मेरा उद्धार कर, मेरी लिए सनातन काल की चट्टान का धाम बन, जिसमें मैं नित्य जा सकू, तूने मेरे उद्धार के आग्या तो दी है, क्योंकि तू मेरी चट्टान और मेरा गर्ड ठैरा है, हे मेरे परमिश्वर, दुष्टके और कुटील और खुर मनुष्व के हाथ से मेरी रक्षा कर, क्योंकि हे प्रभु यहोवा, मैं तेरी ही बाठ जो ह आया हूँ, बच्पन से मेरा आधार तू है, मैं गर्भ से निकलते ही तूझ से संभाला गया, मुझे मा की कोक से तू ही ने निकाला, इसलिए मैं नित्य तेरी स्थूती करता रहूँगा, मैं बहुतों के लिए चमतकार बना हूँ, परन्तु तू मेरा दुरुढ शरंस्थ दे, क्योंकि मेरे शत्रु मेरे विशय बाते करते हैं, और जो मेरे प्रान की ताक में है, वे आपस में यह सम्मति करते हैं, कि परमश्वर ने उसको छोड़ दिया है, उसका पीछा करके उससे पकड़ लो, क्योंकि उसका कोई छुडाने वाला नहीं, हे परमश्वर, मुझ मैं तो निरंतर आशा लगाय रहूंगा और तेरी स्तूती अधिक-धि करता जाऊंगा। मैं अपने मुह से तेरे धर्म का और तेरे किये हुए उद्धार का वर्नन दिन भर करता रहूंगा। इसलिए हे परमिश्वर जब मैं बुढ़ा हो जाऊं और मेरे बाल पक जाए तब भी तु मुझे न छोड़। तब तक मैं आने वाजे पीढ़ी के लोगों को तेरा बहुबल और सब उत्पन्न होने वालों को तेरा पराक्रम सुनाता रहूंगा। इसलिए हे में से भी उभार लेगा। तु मेरी बढ़ाई को बढ़ाएगा और फिर कर मुझे शांती देगा। और मैं तेरे धर्म की चर्चा दिन भर करता रहूंगा। क्योंकि जो मेरे हानी के अभिलाशी थे उनकी आशा तूट गई और उनके मुह काले हो गए है। भजन सहिता अध्याय बहात्तर। भजन सहिता अध्याय बहात्तर हे परमिश्वर राजा को अपना नियम बता, राजपुत्र को अपना धर्म सिखला, वह तेरी प्रजा का न्याय धर्म से और तेरे दीन लोगों का न्याय ठीक ठीक चुकाएगा, पहाडों और पहाडियों से प्रजा के लिए धर्म के द्वार शान्ती मिला करेगी, वह प्रजा के दिन लोगों का नय करेगा, और दरिद लोगों को बचाएगा, और अंधेर करने वालों को चूर करेगा, जब तक सुरिया और चंद्रमा बने रहेगे, तब तक लोग पीड़ी-पीड़ी तेरा भय मानते रहेगे, वह घास की खुंटी प समुद्र तक और महानत से पृत्वी की छोर तक प्रभुता करेगा, उसके सामने जंगल के रहने वाले घुटने टेकेंगे, और उसके शत्रू मिट्टी चाटेंगे, तर्शीश और द्वीप-द्वीप के राजा भेट ले आएंगे, शेबा और सबा दोनों के राजा द्र कंगाल और दरिद्र पर तरस खाएगा, और दरिद्रों के प्राणों को बचाएगा, वह उनके प्राणों को अंधेर और उपद्रों से छुडा लेगा, और उनका लोहु उसके दुरुष्टी में अनमोल ठहरेगा, वह तो जीवित रहेगा, और शेबा के सोने में से उसको दिया जाएगा लोग उसके लिए नित्य प्रार्थना करेंगे और दिन भर उसको धन्य कहते रहेंगे देश में पहाड़ों की चोटिय पर बहुत सा अन्न होगा जिसकी बाले लबानोन के देवदारों की नाई जुमेंगी और नगर के लोग घास की नाई लहलाएंगे उसका नाम सदा सरवदा बना रहेगा जब तक सुर्य बना रहेगा तब तक उसका नाम नित्य नया होता रहेगा और लोग अपने को उसके कारण धन्य गिनेंगे सारी जातिया उसको भाग्यवान कहेंगी धन्य है यहोवा परमिश्वर जो इस्राइल का परमिश्वर है आश्चर भजन सहिता अध्याय 73 और मनुष्यों के समान उन पर विपत्ती नहीं पड़ती इस कारण अहंकार उनके गले का हार बना है उनका ओडना उपद्रव है उनकी आखें चर्बी में से जलकती है उनके मन की भावनाएं उमडती है वे ठटा मारते है और दुष्टता से अंधेर की बात बोलते है वे डिं और उनको भरे हुए प्याले कासा जल मिलेगा फिर वे कहते है कि परमेश्वर कैसे जानता है क्या परमप्रधन को कुछ ग्यान है देखो ये तो दुष्ट लोग है तो भी सदा सुभागी रहकर धन समपत्ती बटोरते रहते है निश्चे मैंने अपने रधै को व्यर्थ श करूंगा तो देख मैं तेरे लड़कों की संतान के साथ प्रूरता का व्योहार करता जब मैं सोचने लगा कि इसमें कैसे समझूंगा तो यह मेरी दुष्टी में अतिक कठीन समस्या थी जब तक कि मैंने परमेश्र के पवित्र स्थान में जाकर उन लोगों के परिणाम को न सोचा निश्च तू उन्हें फिसलने वाले स्थानों में रखता है और गिरा कर सत्यानाश कर देता है अहां वे खशनभर में कैसे उजड़ गये हैं वे मिट गये वे घबराते घबराते नाश हो गये हैं जैसे जाक कर स्वपन को तुछ जानते हैं वैसे ही प्रभु जब तू उठेगा तब उनको छाया सा समझ कर तुछ जानेगा मेरा मन तो चिर्चिडा हो गया मेरा अंतकरन चिद गया था मैं तो पशु सरीका था और समझता न था मैं तेरे संग रहकर भी पशु बन गया था तो भी मैं निरंतर तेरे संग ही था तूने मेरे दहने हाथ को पक कुछ नहीं चाहता, मेरे रधे और मन दोनों तो हार गए है, परंतु परमेश्वर सदा के लिए मेरा भाग और मेरे रधे की चक्टान बना है, जो तुछ से दूर रहते हैं, वे तो नाश होगे, जो कोई तेरे विरुद्ध वेविचार करता है, उसको तु विनाश करता है, परंतु परमेश्वर के समीप रहना, यही मेरे लिए भला है, मैंने प्रभु यहवा को अपना शरंस्थान माना है, जिससे मैं तेरे सब कामों का वर्नन करूँ, भजन सहिता अध्याय चावत्तर, हे परमेश्वर, तुने हमें क्यों सदा के लिए छोड़ दिया है, तेरी क पुपागनी का धुआ तेरी चराई की भेडों के विरुद्ध क्यों उठ रहा है। पवित्रस्थान में किये है। तेरे द्रोहिक तेरे सभास्तान के बीच गरचते रहे है। उन्होंने अपने ही धोजाओं को चिन्न ठहराया है। वे उन मनुशों के समान थे जो घने वन के पेडों पर कुल्हाडे चलाते हैं। और अब वे उस भवन की नकाशि को कुल्हाड और हतरों से बिलकुल तोड़े डालते हैं। उन्होंने तेरे पवित्रस्थान को आग में जोग दिया है। और तेरे नाम के निवास को गिराकर अर्शुद्ध कर डाला है। उन्होंने मन में कहा है कि हम इनको एकदम दबा दे। उन्होंने इस देश में परमिशर के सब फोग दिया है। हमको हमारे निशान नहीं देख पड़ते। अब कोई नभी नहीं रहा। न हमारे बीच कोई जानता है कि कब तक यह दशा रहेगी। है परमिश्वर द्रोही कब तक नामधराई करता रहेगा। क्या शत्रु तेरे नाम की निंदा सदा करता रहेगा। अंत कर दे, परमिश्वर तो प्राचिनकाल से मेरा राजा है, वह पुथवी पर उधार के काम करता आया है, तुने तो अपनी शक्ती से समुद्र के दो भाग कर दिया, तुने तो जल में मगर मच्छों के सीरों को फूर दिया, तुने तो लिव्यातानों के सीर टुक्डे अंतू को खिला दिये, तुने तो सोता खोल कर जल की धारा बहाई, तुने तो बारमासी नदियों को सुखा डाला, दिन तेरा है, राच भी तेरी है, सुरिय और चंद्रमा को तुने स्थीर किया है, तुने तो पुथवी के सब सिवानों को ठैराया, धूपकाल और जाडा दोनों तुने ठैराया है, हे यहोवा स्मरण कर, कि शत्रु ने नाम धराई की है, और मुड़ लोगों ने तेरे नाम की निंदा की है, अपनी पिंडुकी के प्राण को वन पशु के वश में न कर, अपने दीन जनों को सदा के लिए न भूल, अपनी वाचा की सूधी ले, क इसे हुए जन को निरादर होकर लटना न पड़े, दीन और दरिद्र लोग तेरे नाम की स्तूति करने पाए, यह परमिश्वर उठ, अपना मुकदमा आप ही लड़, तेरी जो नामधराई मूर से दिन भर होती रहती है, उसे स्मरण कर, अपने द्रोहियों का बड़ा बोल न भूल, तेरे विरोधियों का कुलाह तो निरंतर उठता रहता है, भजन सहिता अध्याए पचतर। हे परमिश्वर हम तेरा धन्यवाद करते हैं, क्योंकि तेरा नाम प्रगट हुआ है, तेरे आश्चरे कर्मों का वर्नन हो रहा है, जब ठीक समय आएगा, तब मैं आप ही ठीक ठीक न्याय करूंगा, पुत्वी अपने सब रहने वालों समेत गल रही है, मैंने उसके खंबों क स्थीर कर दिया है, मैंने घमंडियों से कहा कि घमंड मत करो, और दुष्टों से कि सिंग उचा मत करो, अपना सिंग बहुत उचा मत करो, न सिर उठा कर ढीटाई से बाद बोलो, क्योंकि बढ़ती न तो पूरब से, न पस्चिम से, और न जंगल की ओर से आती है, परंतु परमेश्वर ही नयाई है, वह एक को घटाता और दूसरे को बढ़ाता है, यहवा के हाथ में एक कटोरा है, जिसमें का दाख मधु जागवाली है, उसमें मसाला मिला है, और वह उसमें से उंडेलता है, निश्चे उसकी तर्छट तक पृत्वी के सब दुष्ट लोग पी परन्तु मैं तो सदा प्रचार करता रहूँगा, मैं याकूप के परमेश्वर का भजन गाऊंगा, और दुष्टों के सब सिंगों को मैं काट डालूँगा, परन्तु धर्मी के सिंग उचे किये जाएंगे. भजन सहिता अध्याय चहत्तर परमेश्वर यहुदा में जाना गया है, उसका नाम इसरायल में महान हुआ है, और उसका मंडप शालेम में और उसका धाम सियोन में है, वहां उसने चमचमाते तीरों को और ढाल और तलवार को तोड़ कर निदान लढ़ाई ही को तोड़ डा है, हे परमेश्वर तु तो जोती में है, तु आहर से भरे हुए पहाडों से अधिक उत्तम और महान है, दुढ़मन वाले लुट गए और भारी नीन में पड़े है, और शूर वीरों में से किसी का हाथ न चला, हे याकुब के परमेश्वर तेरी घुडकी से रथो समेद घ परचन सुनाया है, पुत्वी उस समय सुनकर डर गई, और चुप रही, जब परमेश्वर नाय करने को और पुत्वी के सब नम्र लोगों का उधार करने को उठा, निश्चर मनुश्र की जलजलाहट तेरी स्तूति का कारण हो जाएगी, और जो जलजलाहट रह जाए, उसक लिए भेट ले आए, वह तो प्रधारों का अभिमान मिटा देगा, वह पुत्वी के राजाओं को भाययोग्य जान पड़ता है, भजन सहिता अध्याय सतहत्तर, मैं परमेश्वर की दोहाई चिल्ला चिल्ला कर दूँगा, मैं परमेश्वर की दोहाई दूँगा, और वह म मेरी ओर कान लगाएगा, संकट के दिन मैं प्रभु की खोज में लगा रहा, रात को मेरा हाथ फैला रहा और धिलान न हुआ, मुझ में शान्ती आई ही नहीं, मैं परमेश्वर का स्मरण कर करके कहराता हूँ, मैं चिंता करते करते मुर्चित हो चला हूँ, तु मुझे के लगने नहीं देता, मैं ऐसा घबराया हूँ, कि मेरे मुह से बात नहीं निकलती, मैंने प्राचिन काल के दिनों को और यूगयूग के वर्षों को सोचा है, मैं रात के समय अपने गीत को स्मरण करता और अपने मन में ध्यान करता हूँ, और मन में भली भाती विचार करत क्या प्रभु युग युग के लिए छोड़ देगा? और फिर कभी प्रसंद न होगा? क्या उसकी करुणा सदा के लिए जाती रही? क्या उसका वच्चन पीढ़ी-पीढ़ी के लिए निश्फल हो गया है? क्या परमिश्वर अनुग्रह करना भूल गया? क्या उसने क्रोध क करके अपनी सब दया को रोक रखा है? मैंने कहा यह तो मेरी दुर्बलता ही है, परंतु मैं परंप्रधान के दहिने हाथ के वर्षों को विचारता हूँ. मैं यहा के बड़े कामों की चर्चा करूँगा. निश्च मैं तेरे प्राचिन काल वाले अद्भुत कामों को स्मरन करूँगा. मैं तेरे सब कामों पर ध्यान करूँगा और तेरे बड़े कामों को सोचूँगा. हे परमेश्वर तेरी गती पवित्रता की है. कौन सा देवता परमेश्वर के तुल्य बड़ा है? अद्भुत काम करने वाला परमेश्वर तु ही है. तुने देश-देश के ल गहरा सागर भी काप उठा, मेगो से बड़ी वर्षा हुई, आकाश से शब्दों हुआ, फिर तेरे तीज इधर उधर चले, बवंडर में तेरे गर्जने का शब्द सुन पड़ा, चगत बिजली से प्रकाशिक हुआ, पृत्वी कापी और हिल गई, तेरा मार्ग समुद्र मे हैं, और तेरा रास्ता गहरे जल में हुआ, और तेरे पाउं के चिन्ह मालूम नहीं होते, तुने मुसा और हारुन के द्वारा अपनी प्रजा की अगुवाई, भेडों किसी की, भजन सहिता अध्याय 78, भजन सहिता अध्याय 78, हे मेरे लोगों, मेरी शिक्षा सुनो, मेरे मुह नितिवचन करने के लिए खोलूंगा, मैं प्राचिनकाल की कुप्त बाते कहूंगा, जिन बातों को उटी भी दे सकता है, क्या वह अपनी प्रजा के लिए मास भी तयार कर सकता है, यहवा सुनकर क्रोध से भर गया, तब याकुप के बीच आग लगे, और इस्राल के विरुद्ध क्रोध भड़का, इसलिए कि उन्होंने परमेश्वर पर विश्वास नहीं रखा था, न उसकी उद्धार करने की शक्ति पर भरोसा किया, तो भी उसने आकाश को आग्या दी, स्वर्ग के द्वारों को खोला, और उनके लिए खाने को मान बरसाया, और उन्हे स्वर्ग का अन्न दिया, उनको शूर विरों किसी रोटी मिली, उसने उनको मनमाने भोजन दिया, उसने आकाश के पुरवाई को चलाया, और अपनी शक्ति से दखिन बहाई, और उसके लिए मास धुली किसी नाई बहुत परसाया, और समुद्र के बालों के समान अनगिनत पक्षी भेजे, और उनकी चावनी के बीच में, उनके निवासों के चारो ओर गिराए, और वे खाकर अतित्रुप्त होए, और उसने उनकी कामना पूरी की, उनकी कामना बनी ही रही, उनका भोजन उनके मोही में था, कि परमेशुर का क्रोध उन पर भढ़का, और उसके उ उनके दिनों को व्यर्थश्रम में और उनके वर्षों को घबरहट में कटवाया। जब जब वह उन्हें घात करने लगता तब तब वे उसको पूँचते थे और फिरकर परमेश्वर को यतन से खोचते थे। और उनको स्मरण होता था कि परमेश्वर हमारी चट्टान है और परमप्रधान परमेश्वर हमारा चुडाने वाला है तो भी उन्होंने उससे चापलू सिकी और वे उससे जूट बोले क्योंकि उनका रधय उसकी ओर दुढ़न था नवे उसकी वाचा के विशय सच्चे थे। परंतु वह जो दयालू है वह अधर्म को ढापता और नाश नहीं करता वह बार बार अपने क्रोध को ठंडा करता है और अपनी जलजला हट को पूरी रीती से भढ़कने नहीं देता तब उसको समर्ण हुआ कि ये नाशमान है ये वायू के समान है जो चली जाती और लौट नहीं आती उन्होंने कितनी बार जंगल में उससे बलवा कि और निर्जल देश में उसको उदास किया वे फिरकर परमेश्वर की परिक्षा करते थे और इस्राल के पवित्र को खेदीत करते थे उन्होंने न तो उसका भुजबल समर्ण किया न वह दिन जब उसने उनको द्रोही के वश से चुड़ाया था कि उसने क्योंकर अपने चि जिन्होंने उन्हें काट खाया और मेंडग भी भेजे जिन्होंने उनका बिगाड किया और उसने उनकी भुमी की उपज कीड़ों को और उनकी खेती बारी टिड़ियों को खिला दी थी उसने उनकी दाखलताओं को ओले से और उनके गुलर के पेड़ों को बड़े बड़े पत्थर बरसा कर नाश किया, उसने उनके पश्यों को ओले से और उनके ढोरों को बिजलियों से मिटा दिया, उसने उनके ऊपर अपना प्रचंद क्रोध और रोश भढ़काया, और उन्हें संकट में डाला, और दुखदाई दूतों का दल भेजा, उसने अपने क्रोध का मार और उनके प्राणों को मुर्त्यू से न बचाया, परंतु उनको मरी के वश में कर दिया, और मिस्र के सब पहलोठों को मारा, जो हाम के डेरों में पौरूश के पहले फल थे, परंतु अपनी प्रजा को भेडबकरियों की नाई पयान कराया, और जंगल में उनकी अगुवाई पशों के जूंड की सिकी, तब वे तो उसके चलने से बेखटक चले, और उनको कुछ भाय न हुआ, परंतु उनके शत्रू समुद्र में डूब गए, और उसने उनको अपने पवितर देश के सिवाने तक इसी पहाड़ी देश में पहुचाया, जो उसने अपने दहिने चेप प्राप्त किया था, और उसने उनके सामने अन्य जातियोंस को भगा दिया, और उसकी भूमी को डोरी से माप माप कर बाढ़ दिया, और इस्रायल के गोत्रों को उनके डेरों में वसाया, परंतु उन्होंने परमप्रधान परमेश्वर की परिक्षा की और उससे बलवा किया और उसकी चितुनियों को न माना और मुड़कर अपने पुरुखों की नाई विश्वास घात किया उन्होंने निकम में मनुश्व की नाई धोका दिया और उन्होंने उचे स्थान बना कर उसको रिश्दि लाई और खुदी हुई मूर्तियों के द्वारा उसमें जलन उपचाई परमेश्वर सुनकर रोच से भर गया और उसने इसराल को बिलकुल तज दिया और शिलो के जाको तलवार से मरवा दिया और अपने नीजबाग के लोगों पर रोच से भर गया उनके जवान आग से भस्म हुए और उनकी कुवारियों के विवाह के गीत नगाए गये उनके याजग तलवार से मारे गये और उनकी विद्वाय रोने न पाई तब रभु मनो नीन से च फिर उसने यूसुप के तंबु को तज दिया और एप्राइम के गोत्र को न चुना परंतु यहुदाही के गोत्र को और अपने प्रिय श्योन परवत को चून दिया और अपने पवित्रस्थान को बहुत उचा बना दिया और पृत्वी के समान स्थीर बनाया जिसकी नेव उ फिर वह उसकी प्रजा याकुप की अर्थात उसके निजभाग इस्राइल की चरवाही करे। तब उसने खरेमन से उनकी चरवाही की और अपने हाथ की कुशलता से उनकी अगुवाई की। उन्होंने तेरे दासों की लोथों को आकाश के पक्षियों का आहार कर दिया और तेरे भगतों का मास वन पश्यों को खिला दिया है। उन्होंने उनका लोहु यरुशलिम के चारो ओर जलकिनाई बहाया और उनको मिटी देने वाला कोई न था। पड़सियों के बीच हमारी नाम धराई हुई। चारो ओर के रहने वाले हम पर हसते और ठटा करते हैं। हे यहोवा, तु कब तक लगातार क्रोध करता रहेगा। तुझ में आग किसी जलन कब तक भढ़कती रहेगी। जो जातिया तुझको नहीं जानती और जिन राज्यों के लोग तुझ से प्रार का क्यामों को स्मरन्न कर। तेरी दया हम पर शिग्र हो क्योंकि हम बड़ी दुर्दशा में पड़े हैं। हे हमारे उद्धार करता परमिश्वर अपने नाम की महिमा के निमित हमारे साहता कर। और अपने नाम के निमित हमको छुड़ा कर हमारे पापों को ढापते। अन्य वालों को अपने भुजबल के द्वारा बचा और हे प्रभु हमारे पडोसियों ने जो तेरी निंदा किये है उनका साध गुना बदला उनको दे तब हम जो तेरी प्रजा और तेरी चराई की भेड़े है तेरा धन्यवाद सदा करते रहेंगे और पीढ़ी से पीढ़ी तक त तु जो गरुबों पर विराजमान है अपना तेज दिखा एफरीम, बिन्यमिन और मर्शे के सामने अपना पराक्रम दिखा कर हमारा उद्धार करने को आ ये परमिश्वर हमको जो कित्यों कर दे और अपने मुख का प्रकाश चमका तब हमारा उद्धार हो जाएगा ये सिन हमारे पड़ोसियों के जगडे का कारण कर देता है और हमारे शत्रु मनमाने ठट्टा करते है ये सिनाओं के परमिश्वर हमको जो कित्यों कर दे और अपने मुख का प्रकाश हम पर चमका तब हमारा उद्धार हो जाएगा तु मिस्र से एक दाखलता ले आया और अन्य जा के देवदारों के समान हुई उसकी शाखाय समुद्र तक बढ़ गई और उसके अंकुर महानत तक फैल गए फिर तुने उसके बाड़ों को क्यों गिरा दिया कि सब बटो ही उसके फलों को तोड़ते है बंसुर उसको नाश की डालता है और मैदान के सब पशु उसे चर जा हे से नाओ के परमेश्वर फिरा स्वर्गत से देखकर ध्यान दे और दाखलता की सुधी ले और जो पवधा तुने अपने दहिने हाथ से लगाया और जिस लता के शाखा तुने अपने लिए दुरुढ़ की है उसकी सुधी ले वह जल गई वह कट गई है तेरी गुड़क तू हमको जिला और हम तुछ से प्राठना कर सकेंगे। हिसेनाओं के परमिश्वरी होवा हमको जो कित्यों कर दे और अपने मुख का प्रकाश हम पर चमका तब हमारा उद्धार हो जाएगा। नए चांद के दिन और पुरुनमासी को हमारे पर्व के दिन नरसिंगा फुको क्योंकि यह इसराइल के लिए विधी और याकूप के परमिश्वर का ठहराया हुआ नियम है। इसको उसने युसूप में चितवनी की रीती पर उस समय चलाया जब वह मिस्रदेश के विरुद् तब मैंने तुझे चुड़ाया बादाद गरजने के गुपतस्थान में से मैंने तेरी सुनी और मरीबा नाम सोते के पास तेरी परिक्षा की। हे मेरी प्रजा सुन मैं तुझे चिता देता हूँ हे इसराइल भला हो कि तू मेरी सुने तेरे बीच में पराया परमिश्वर और उन्ह तु किसी पराय देवता को दंडवत करना, तेरा परमेश्वर यहोवा मैं हूँ, जो तुझे मिस्र देश से निकाल लाया है, तु अपना मुह पसार, मैं तुझे भर दूँगा, परंतु मेरी प्रजा ने मेरी न सुनी, इस्रायल ने मुझको न चाहा, इसलिए मैं उसको उसके मन के हट पर छोड़ दिया, कि वह अपनी ही युक्तियों के अनुसार चले, यदि मेरी प्रजा मेरी सुने, यदि इस्रायल मेरे मारगों पर चले, तो मैं एक शन्भर में उनके शत्रों को दबाऊंगा, और अपना हाथ उनके द्रोहियों के विरुद्ध उसके वश में हो जाते हैं, और वे सदाकाल बने रहते हैं, और वह उनको उत्तम से उत्तम गेहु खिलाता, और मैं चक्तान के मधु से उनको तुप्त करूँ भजन सहिता अध्याय बयासी, परमेश्वर के सभा में परमेश्वर ही खड़ा है, वह इश्वरों के बीच में न्याय करता है, तुम लोग कब तक टेड़ा न्याय करते और दुष्टों का पक्ष लेते रहोगे? कंगाल और अनाथों का न्याय चुकाओ, दीन दरिदर का विचार धर्म से करो, कंगाल और निर्धन को बचालो, दुष्टों के हाद से उन्हें छुडाओ, वे न तो कुछ समझते और न कुछ बूचते हैं, परन्तु अंधेरे में चलते फिरते रहते हैं, पुथ्वी की पूरी नीव हिल जाती है, मैंने कहा था कि तुम इश्वर हो और सब के सब परमप्रधान के पुत्र हो, तो भी तुम मनुशों के नाई मरोगे, और किसी प्रधान के समान गिर जाओगे, हे परमिश्वर उठ, पुथ्वी का न्याय कर, क्योंकि तु ही सब जातियों को अप अपने भाग में लेगा, भजन सहिता अध्याय 83, हे परमिश्वर मौन न रह, हे परमिश्वर चुप न रह, और उन शान्त रह, क्योंकि देख, तेरे शत्रु धूम मचा रहे है, और तेरे बैरियोंने सिर उठाया है, वे चत्रुराय से तेरी प्रजा की हानी की सम्मति करत और तेरे रक्षित लोगों के विरुद्ध युक्तिया निकालते है, उन्होंने कहा, आओ, हम उनको ऐसा नाश करें, कि राज्य भी मिट जाए, और इस्रायल का नाम आगे को समरन न रहे, उन्होंने एक मन होकर युक्ति निकाली है, और तेरे ही विरुद्ध वाचा ये तो एदुम के तंबुवाले और इश्मायली, मौाबी और हुगरी, गबाली, अम्मोनी, अमालेकी और सोर समेत पलिष्टी है, इनके संग अशुरी भी मिल गए है, उनसे भी लोतवन्शियों को सहारा मिला है, इनसे ऐसा कर, जैसा मिद्ध्यानियों से और किशो नाले म सीसरा और याबिन से किया था, जो इंदोरे में नाश्वे और भूमी के लिए खाद बन गए, इनके रईसों को उरेब और जायब से रिखे और इनके सब प्रधानों को जेबह और सम्मुनाह के समान कर दे, जिन्होंने कहा था कि हम परमेश्वर की चरायों के अधिकारी और उस लव की नाई जो पहाड़ों को जला देती है, तु इने अपने आंधी से भगा दे और अपने बवंडर से घबरा दे, इनके मुह को अतिल लज्जित कर, कि ये यहवा, ये तेरे नाम को ढूंडे, ये सदा के लिए लज्जित और घबराए रहे, इनके मुह काले हो और इनका नाश हो जाए, जिससे यह जान ले कि तु जिसका नाम यहवा है, सारे पूठ्वी के ऊपर परमप्रधान है। तेरे परमश्वर, तेरी वेदियों में गवरया ने अपना बसेरा और शुपा बेनी ने घोसला बना लिया है, जिसमें वह अपने बच्चे रखे। फिर बरसात की अगली वुरुष्टी उसमें आशिश ही आशिश उपचाती है, वे बल पर बल पाते जाते है, उनमें से हर एक जन सियोन में परमश्वर को अपना मुह दिखाएगा। हे सिनाव के यहोवा परमश्वर, मेरी प्राठ न सुन। हे याकुप के परमश्वर, कान लगा। हे परमश्वर, हे मेरी ढाल, दुरुष्टी कर। और अपने अभिशिक्त का मुख देख। क्योंकि तेरे आंगनों में का एक दिन और कहें के हजार दिन से उत्तम है। का ही धन्य है वह मनुष्वर, जो तुझ पर भरोसा रखता है। भजन सहिता अध्याय पचसी। हे यहुआ, तु अपने देश पर प्रसन्न हुआ। याकुप को बंधुआय से लवटा ले आया। तुने अपनी प्रजा के अधर्म को ख्षमा किया है और उसके सब पापों को ढाप दिया है। तुने अपने रोश को शान्त किया है और अपने भढ़को हुए कोप को दूर कर दिया है। हे हमारे उद्धार करता परमिश्वर, हमको फेर, और अपना क्रोध हम पर से दूर कर, क्या तु हम पर सदा कोपित रहेगा, क्या तु पिढ़ी से पिढ़ी तक कोप करता रहेगा, क्या तु हमको फिर न जिलाएगा, कि तेरी प्रजा तुझ से आनंद करे, हे यहवा, अपनी करुना हमें दिखा और तू हमारा उद्धार कर मैं कान लगाया रहूंगा कि परमेश्वर यहोवा क्या कहता है वह जो अपनी प्रजासे जो उसके भक्त है शांती की बाते कहेगा परंतु वे फिरके मुर्खता न करने लगे निश्च उसके डरवयों के उद्धार का समय निक प्रुथ्विमे से सच्चा यूकती और स्वर्ग से धर्म जुकता है फिर यहोवा उत्तम पदार्थ देगा और हमारी भूमी अपनी उपज देगी धर्म उसके आगे-आगे चलेगा और उसके पाव के चिन्हों को हमारे लिए मार्ग बनाएगा भजन सहिता अध्याय चांसी हे यहोवा कान लगा कर मेरी सुन ले क्योंकि मैं तीन और दरिद्री हूँ मेरे प्राण की रक्षा कर क्योंकि मैं भक्त हूँ तू मेरा परमेश्वर है इसलिए अपने दास का जिसका भरोसा तुझ पर है उद्धार कर हे प्रभु मुझ पर अ करता रहा हूँ अपने दास के मन को आनंदित कर क्योंकि हे प्रभु मैं अपना मन तेरी ही ओर लगाता हूँ क्योंकि हे प्रभु तू भला और क्षमा करने वाला है और जितने तुझे पुकारते है उन सभों के लिए तू अतिकरुना में है हे यहोवा मेरे प्रार्तना की ओर कान लगा और मेरे गिड़गिड़ाने को ध्यान से सुन संकट के दिन मैं तुझको पुकारूंगा क्योंकि तू मेरी सुन लेगा हे प्रभु देवतों में से कोई भी तेरे तुल्य नहीं और उन्हें किसी के काम तेरे कामों के बराबर है हे प्रभू, जितनी जातियों को तुने बनाया है, सब आकर तेरे सामने दंडवत करेंगी, और तेरे नाम की महिमा करेंगी, क्योंकि तु महान और आश्चरे कर्म करने वाला है, केवल तु ही परमेश्वर है, हे यहोवा, अपना मार्ग मुझे दिखा, तब मैं तेरे सत्य मा पर चलूँगा, मुझको एक चित कर, कि मैं तेरे नाम का भहेमान हूँ, हे प्रभू, हे मेरे परमेश्वर, मैं अपने संपुर नमन से तेरा धन्यवात करूँगा, और तेरे नाम की महिमा सदा करता रहूँगा, क्योंकि तेरे करूना मेरे उपर बड़ी है, और तुने कुछ विचार नहीं रखते, परंतु प्रभू, तु दयालू, और अनुग्रहकारी परमेश्वर है, तु विलंब से कोप करने वाला और अती करूना में है, मेरे और फिर कर, मुझ पर अनुग्रह कर, अपने दास को तु शक्ती दे, और अपने दास के पुत्र का उद्धा कर, मुझे भलाय का कोई लक्षन दिखा, जिसे देखकर मेरे बईरी निराशो, क्योंकि है यहोवा, तुने आप ही मेरी साहता की, और मुझे शान्ती दी है, भजन सहिता अध्याय सत्यांसी, उसकी नेव, पवित्र परवतों में है, और यहोवा, सियून के फाटकों को, या परमशर के नगर, तेरे विशे महमा की बाते कही गई है, मैं अपने जान पहिचानवालों से रहब और बाबल की भी चार्चा करूँगा, पलिष्ट और सोर और कूश को देखो, यह वहाँ उत्पन्न हुआ था, और सियून के विशे में यह का आ जाएगा, कि अमुक अमु मनुष्य उसमें उत्पन्न हुआ है, और परमप्रधान आफ ही उसको स्थीर रखेगा, यहोवा, जब देश-देश के लोगों के नाम लिखकर गिन लेगा, तब यह कहेगा, कि यह वहाँ उत्पन्न हुआ था, गवईये और दुरूतक दोनों कहेंगे, कि हमारे सब सोते त अध्याय 88, भजन सहिता अध्याय 88, हे मेरे उद्धार करता परमिश्वर, यहोवा, मैं दिन को और रात को तेरे आग्यागे चिल्लाता आया हूँ, मेरी प्रार्थना तुझ तक पहुँचे, मेरे चिल्लाने की ओर कान लगा, क्योंकि मेरा प्रान कलेश से भरा हुआ है, औ मैं मुर्दों के बीच छोड़ा गया हूँ, और जो घात होकर कबर में पढ़ते है, जिनको तु फिर समर नहीं करता, और वे तेरी साहता रही थै, उनके समान मैं हो गया हूँ, तुने मुझे गड़े के तलही में, अंधेरे और गहरे स्थान में रखा है, तेरी मुझे पर बनी हुई है, और तुने अपने सब तरंगों से मुझे दुख दिया है, तुने मेरे पहिचानने वालों को मुझे से दूर किया है, और मुझे को उनकी दुष्टी में गिनवना किया है, मैं बंदी हूँ, और निकल नहीं सकता, दुख भोगते भोगते मेरी क्या कबर में तेरी करुणा का और विनाश के दशा में तेरी सच्चाय का वर्नन किया जाएगा? क्या तेरे अध्भुत काम अंध्यकार में वा तेरा धर्म विश्वाजगात की दशा में जाना जाएगा? परंतु हे यहवा मैंने तेरी दोहाई दी है और भुर को मेरी प्रार्थना तुछ तक पहुचेगी. हे यहवा तु मुझको क्यों छोड़ता है? तु अपना मुख मुझसे क्यों छिपा रहा है? मैं बचपनी से दुखी बरन अध्मुआ हूँ. तुछ से भै खाते खाते मैं अतिव्याकुल हो गया हूँ. तेरा क्रोध मुझपर पड़ा है. उस भैसे मैं मिट गया हूँ. वह दिन भर जल की नाई मुझे घेरे रहता है. वह मेरे चारो ओर दिखाए देता है. तुने मित्र और बंधवय दोनों को मुझसे दूर किया है. और मेरी जान पहचानने वा सदा गाता रहूंगा. मैं तेरी सच्चाई पीड़ी से पीड़ी तक जताता रहूंगा. क्योंकि मैंने कहा है कि तेरी करुणा सदा बनी रहेगी. तु स्वर्ग में अपने सच्चाई को स्थीर रखेगा. मैंने अपने चुने हुए से वाचा बांधी है. मैंने अपने दा दावत से शपत खाई है कि मैं तेरे वन्ष को सदास्थिर रखूंगा और तेरी राजगदी को पीड़ी से पीड़ी तक बनाय रखूंगा. हे यहवा स्वर्ग में तेरे अद्भुत काम की और पवित्रों की सभा में तेरी सच्चाई की प्रशंसा होगी. क्योंकि आकाश मंडल में यहवा के तुल्य कौन ठहरेगा? बलवन्तों के पुत्रों में से कौन है? जिसके साथ यहवा की उपमा दी जाएगी? परमेश्वर पवित्रों की गोश्टी में अत्यंत पतिष्टा के योग्य और अपने चारों और सब रहने वालों से अधिक भए योग्य है. हे सिनाओं के परमेश्वरी होआ, हे यहा, तेरे तुल्य कौन सामरती है, तेरी सच्चाई तो तेरे चारों और है. समुद्र के ग बहुपल से तित्तर बित्तर किया है. आकाश तेरा है, पृत्वी भी तेरी है. जगत और जो कुछ उसमें है, उसे तुही ने स्थिर किया है. उत्तर और दखिन को तुही ने सिर्जा. ताबोर और हेर्मोन तेरे नाम का जैजेकार करते है. तेरी भुजा बलवंत है. तेरा तेरा हाथ, शक्तिमान और तेरा तहिना हाथ प्रबल है, तेरे सिहासन का मूल, धर्म और न्याय है, करुणा और सच्चाई तेरे आगे-आगे चलती है, क्या ही धन्य है वह समाच जो आनंद के ललकार को पहिचानता है, हे यहुआ, वे लोग तेरे मुख के प्रकाश में चलत अपनी प्रसनता से हमारे सिंग को उचा करेगा, क्योंकि हमारे ढाल यहवा की ओर से है, हमारा राजा इस्रायल के पवित्र की ओर से है, एक समय तुने अपने भक्त को दर्शन दे कर बाते की, और कहा कि मैंने सहायता करने का भार एक वीर पर रखा है, और प्रजा में से एक को बढ़ाया है, मैंने अपने दास दावत को लेकर अपने पवित्र तेल से उसका अभिशेक किया है, मेरा हाथ उसके साथ बना रहेगा, और मेरी भूजा उसे दुरुड रखेंगी, शत्रु उसको तंग करने न पाएगा, और न कुटिल जन उसको दुख देने पाएगा, औ और मैं उसके द्रोहियों को उसके सामने से नाश करूँगा, और उसके बईरियों पर विपत्ति दारूँगा, परन्तु मेरी सच्चाई और करुणा उस पर बनी रहेगी, और मेरे नाम के द्वारा उसका सिंग ऊचा हो जाएगा, और मैं समुदर को उसके हाथ के नीचे, और महानदों को उसके दहने हाथ की नीचे कर दूँगा, वह मुझे ही पुकार कर कहेगा कि तु मेरा पिता है, मेरा परमेशर और मेरे बचने की चट्टान है, फिर मैं उसको अपना पहलो उठा और पुत्वी के राजाओं पर प्रधान ठैराओंगा, मैं अपनी करुना उस सदा बनाय रखोंगा, और मेरी वाचा उसके लिए अटल रहेगी, और मैं उसके वंश को सदा बनाय रखोंगा, और उसकी राजगदी सुर्ग के समान सर्वदा बनी रहेगी, यदि उसके वंश के लोग मेरी व्यवस्ता को छोड़े और मेरे नियम के अनुसार न चले, अपनी करुना उस पर से न हटाऊंगा और न सच्चाई त्याक कर जूटा ठहरूंगा। मैं अपनी वाचा न तोड़ूंगा और जो मेरे मुह से निकल चुका है उसे न बदलूगा। एक बार मैं अपनी पवित्रता की शपत खा चुका हूँ। मैं दाउत को भी धोका न दूँगा। उसका वंश सर्वदा रहेगा। और उसकी राजगदी सुर्य की नाई मेरे सन मुख ठहरेगी। वह चंद्रमा की नाई और आकाश मंडल के विश्वास योग्य साक्षी की नाई सदा बना रहेगा। तो भी तूने अपने अभिशक्त क चोड़ा और उसे तज दिया और उस पर अतिक करूद किया है। तूने अपने दास के साथ की वाचा से गिराया और उसके मुखट को भूमी पर गिरा कर अशुद्ध किया है। तूने उसके सब बाड़ों को तोड़ दाला है और उसके गढ़ों को उजार दिया है। सब उसके तलवार की धार को मोड़ देता है, और युद्ध में उसके पाव जमने नहीं देता, तुने उसका तेज हर लिया है, और उसके सिहासन को भूमी पर पटक दिया है, तुने उसकी जवाने को गटाया, और उसको लजजा से धाब दिया है, हे यहवा, तु कब तक लगातार मोह फेरे रहेगा? तेरी जलजलाहट कब तक आकिनाई बढ़कती रहेगी मेरा स्मरण कर? कि मैं कैसा अनित्य हूँ? तुने सब मनुशों को भी व्यर्थत सिर्जा है. कौन पूरुष सदा अमर रहेगा? क्या कोई अपने प्रान को जासु की नामधराई की सूधी कर? मैं तो सब सामर्थी जातियों का बोज लिये रहता हूँ. तेरे उन शत्रों ने तो हे यहवा, तेरे अभिशिक्त के पीछे पढ़कर उसकी नामधराई की है. यहवा, सरवदा धन रहेगा. आमीन, फिर आमीन. भजन सहिता अध्याय नब्बे. भजन सहिता अध्याय नब्बे. हे प्रभू, तू पीडी से पीडी तक हमारे लिए धाम बना है. इससे पहले कि पहाड उत्पन हुए और तूने पृत्वी और जगत की रचना की. बरन अनादिकाल से अनंतिकाल तक तू ही परमेशुर है. तू मनुश को लवटा कर चूर करता है और कहता है कि हे आदमियों लवटाओ. क्योंकि हजार वर्ष तेरी दुरुष्टी में ऐसे है जैसा कल का दिन जो बीद गया. वा रात का एक पहर. तू मनुश को धारा में बहा देता है. वे सपन से ठहरते है. भोर को वे बढ़ने व से नाश हुए है और तेरी जलजलाहट से घबरा गये है. तू ने हमारे अधरमे के कामों को अपने सनमुख और हमारे च्छिपे हुए पापों को अपने मुख की जोती में रखा है. क्योंकि हमारे सब दिन तेरे क्रोध में बीद जाते है. हम अपने वर्ष शब्द की जलदी कट जाती है और हम जाते रहते है. तेरे क्रोध की शक्ति को और तेरे भई की योग्य तेरे रोश को कौन समझ सकता है? हमको अपने दिन गिनने की समझ दे. कि हम बुद्धिमान हो जाए. हे यहोवा लवटा. कब तक और अपने दासों पर तरस खा? और भूर को हमें अपनी करुणा से तुप्त कर कि हम जीवन भर जहिजेकार और आनन्द करते रहे. जितने दिन तु हमें दुख देता आया और जितने वर्ष हम क्लेश भूखते आये हैं उतने ही वर्ष हमको आनन्द दे. तेरा काम तेरे दासों को और तेरा प्रताब उनकी संतान पर तु हमारे हातों के काम को दुख कर. भजन सहिता अध्याई 91. जो परंप्रधान की छाय हुए स्थान में बैठा रहे वह सरव्षक्तिमान की छाया में ठिकाना पाएगा. मैं यहवा के विशे कहूंगा कि वहा मेरा शरन स्थान और गढ़ है, वहा मेरा परमेशुर है, मैं उस पर भरोसा रखूंगा, वहा तो तुझे बहलिये के जाल से और महामारे से बचाएगा, वहा तुझे अपने पंकों की आण में ले लेगा, और तु उसके पेरों के नीच शरन पाएगा, उसके सच्चाई तेरे लिए ढाल और जिलन ठहरेगी, तु न रात के भहे से और न उस तीर से जो दिन को उड़ता है, न उस मरी से जो अंधकार में फैलती है, डरेगा, और न उस महारोक से जो दिन दूपहरी में उजारता है, तेरे निकट हजार और तेरे दहिनी और दस हजार गिरेंगे, परंतु वह तेरे पास न आएगा, परंतु तु अपनी आखों से दुष्टी करेगा, और दुष्टों के अंत को देखेगा, हे यहोवा, तु मेरा शरन स्तान ठहरा है, तुने जो परमप्रधान को अपना धाम मान लिया है, इसलिए कोई विपत्ती तुझ पर न पड़ेगी, न कोई दुख तेरे डेरे के निकटाएगा, क्योंकि वह अपने दूतों को तेरे निमित आग्या देगा, कि जहां कही तू जाए, वे तेरी रक्षा करें, वे तुझको हाथों उठा उठा लेंगे, ऐसा न हो कि वे तेरे पाओं में पत्थर से ठेस लगे, तु सिहां और नाक को कुछ लेंगा, तु जवान सिहां और अजगर को लाताड़ेगा, उसने जो तुझ से स्निह किया है, इसलिए मैं उसको छुडाऊंगा, मैं उसको उचे स्थान पर रखूंगा, क्योंकि उसने तेरे नाम को जान लिया है, जब मुझको पुकारे, तब मैं उसकी सुनूंगा, संकट में मैं उसके संग रहूंगा, मैं उसको बचा कर उसकी महिमा बढ़ाऊंगा, मैं उसको दिरगायू से तुप्त करूंगा, और अपने किये हुए उद्धार का दर्शन दिखलाऊंगा. भजन सहिता अध्याए 92 यहोवा का धन्यवात करना भला है, हे परमप्रदान, तेरे नाम का भजन गाना, प्रात्यकाल को तेरी करूना, और प्रतिरात तेरी सच्चा का प्रचार करना, दस्तारवाले बाजे और सारंगी पर और विना पर गंभीर स्वर से गाना भला है, क्य यहोवा, तेरे काम क्या ही बड़े है, तेरे कल्पनाए बहुत गंभीर है, पश्यूसमान मनुष्य इसको नहीं समझता, और मुर्ख इसका विचार नहीं करता, दुष्ट जो घास की नाई फुलते फलते हैं, और सब अनर्थकारी जो प्रफुलित होते हैं, यह इसलिए हो हाँ, तेरे शत्रू नाश होंगे, सब अनर्थकारी तित्तर बित्तर होंगे, परंतु मेरा सिंग तुने जंगली सांड कासा उचा किया है, मैं तटके तेल से चुपड़ा हुआ, और मैं अपने द्रोहियों पर दुष्टी करके और उन कुकर्मियों का हाल जो मेरे पर जाकर हमारे परमिश्वर के आंगनों में फुले फलेंगे, वे पुराने होने पर भी फलते रहेंगे, और रस भरे और ललहाते रहेंगे, जिससे यह प्रगठो कि यहोवा सीधा है, वह मेरी चट्टान है और उसमें कुटिलता कुछ भी नहीं भजन सहिता अध्याए 93 यहोवा राजा है, उसने महात्म का पहिराव पहिना है, यहोवा पहिराव पहिने हुए और सामर्थ का फेटा बांध है, इस कारण जगत स्थीर है, वह नहीं टलने का, हे यहोवा तेरी राजगर्दी अनादिकाल से स्थीर है, तु सर्वदा से है, हे यहोवा महानदों का कोलाहल हो रहा है, महानदों का बड़ा शब्द हो रहा है, महानद गरच्त है, महासागर्द के शब्द से और समुद्र की महातरंगों से विराजमान यहोवा अधिक महान है, तेरी चितोनिया अती विश्वास युग्य है, हे यहोवा तेरे भवन को यूग यूग पवित्ता की शोभा देती है। सब अनर्थकारी बढ़ाई मारते है। वह आप नहीं सुनता, जिसने आख रची, क्या वह आप नहीं देखता, जो जाती-जाती को ताड़ना देता और मनुश को ज्यान सिखाता है, क्या वह न समझाएगा। यहोवा मनुश की कलपनाओं को जानता है, कि वे मिथ्या है, हे यहा, क्या ही धन्य है वह पुरुष जिसको तु ताड़ना देता है, और अपनी व्यवस्ता सिखाता है, क्योंकि तु उसको विपत्ति के दिनों में उस समय तक चैन देता रहेगा, जब तक दुष्टों के लि सिधे मनवाले उसके पीछे पीछे हो लेंगे, कुकर्मियों के विरुद्ध मेरी और कोन खड़ा होगा, मेरी और से अनर्थकारियों का कोन सामना करेगा, यदि यहोवा मेरा सहयक न होता, तो शन भर में मुझे चुपचाफो कर रहना पड़ता, जब मैंने कहा कि मेरा है, क्या तेरे और दुष्टों के सिहासन के बीच संधी हो सकती है, जो कानुन की आड में उत्पत मचाते है, वे धर्मी का प्रान लेने को दल बानते है, और निरिदोष को प्रान दंड देते है, परंतु यहोवा मेरा गड़, और मेरा परमेश्वर मेरी शरन की चट्टा ठेरा है, और उसने उनका अनर्थकाम उन्ही पर लवटाया है, और वह उन्हें उन्ही की बुराई के दवारा सत्यानाश करेगा, हमारा परमेश्वर यहोवा उनको सत्यानाश करेगा. भजन सहिता अध्याए 95 आओ, हम यहोवा के लिए उचे स्वर से गाए, अपने उद्धार की चट्टान का जैजेकार करे, हम धन्यवाद करते हुए उसके सन्मुख आए, और भजन गाते हुए उसका जैजेकार करे, क्योंकि यहोवा महान परमेश्वर है, और सब पर महान राजा है, पुत्वी के गहरे स्थान उसी के हाथ से बने है, और पहाडों की चूटिया भी उसी की है, समुद्र उसका है, और उसी ने उसको बनाया, और स्थल भी उसी के हाथ का रचा है, आओ, हम जुकर दंडवत करे, आओ, अपने करता यहोवा के सामने घुटन टेके, क्योंकि वही हमारा परमेश्वर है, और हम उसकी चराई की प्रजा, और उसके हाथ की भेड़े है, भला होता कि आज तुम उसकी बात सुनते, अपना-पना रधे ऐसा कठोर मत करो, जैसा मरिबा में वा मस्सा के दिन चंगल में हुआ था, उस समय तुम्हारे पुर् से रूठा रहा, और मैंने कहा, ये तो भरमाने वाले मन के है, और इन्होंने मेरे मार्गों को नहीं पहिचाना, इस कारण मैंने क्रोध में आकर शपत खाई कि ये मेरे विश्रामस्थान में कभी प्रवेश न करने पाएंगे. भजन सहिता अध्याए शेहाननवे यहवा के लिए एक नया गीत गाओ, ये सारे पुर्थ्वी के लोगों यहवा के लिए गाओ, उसके नाम को धन्य कहो, दिन दिन उसके किये हुए उद्धार का सुसमाचार सुनाते रहो, अन्य जातियों में उसकी महिमा का और देश में उसके आश्चेर कर्मों का वर्नन करो, क्योंकि यहवा महान और स्तुति के अतियोग्य परमेशर है, वह तो सब देवताओं से अति भईयोग्य है, क्योंकि देश देश के सब देवता तो मूर्ते ही है, परंतु यहवा ही ने स्वर्ग को बनाया है, उसके चारो और यहुआ की महिमा और सामर्थ को मानो, यहुआ के नाम की ऐसी महिमा करो, जो उसके योग्य है, भेट लेकर उसके आगनों में आओ, पवित्रतास से शोभायमान होकर यहुआ को दंडवत करो, यह सारी पूत्वी के लोगों उसके सामने कापते रहो, जाती जाती में कहो कि और जगत ऐसा स्थिर है कि वह टलने का नहीं, वह देश देश के लोगों का न्याय सिधाई से करेगा, आकाश आनंद करे और पृत्वी मगन हो, समुद्र और उसमें की सब वस्तुए गरज उठे, मैदान और जो कुछ उसमें है वह प्रफुलित हो, उसी समय वन के सारे करने को आने वाला है, वह धर्म से जगत का और सच्चाई से देश देश के लोगों का न्याय करेगा, भजन सहीता अध्याय सत्यानवे, यहोवा राजा हुआ है, पृत्वी मगन हो, और द्वीप जो बहुतेरे है, वह भी आनंद करे, बादल और अंधकार उसके चारो ओर ह उसके सिहासन का मूल, धर्म और न्याय है, उसके आगे-आगे आग चलती हुई, उसके द्रोहियों को चारो ओर भस्म करती है, उसकी बिजलियों से जगत प्रकाशित हुआ, पृत्वी देखकर धर्थरा गई है, पहाड यहोवा के सामने मूम की नाई पिखल गए, अर्था सारे पृत्वी के परवशुर के सामने आकाश ने उसके धर्म की साक्षि दी, और देश-देश के सब लोगों ने उसकी महिमा देखी है, जितने खुदी हुई, मूर्तियों की उपासना करते और मूर्तों पर फूलते है, वे लज्जित हो, हे सब देवताओ, तुम उसको द के ऊपर परमेश्वर है, तु सारे देवताओं से अधिक महान ठैरा है, हे यहवा के प्रेमियों, बुराई से ग्रुना करो, वह अपने भक्तों के प्राण की रक्षा करता, और उन्हें दुष्टों के हाथ से बचाता है, धर्मी के लिए जोती और सिधे मनवानों के लिए आनंद बोया गया है, हे धर्मियों, यहवा के कारण आनंदित हो, और जिस पवित्र नाम से उसका स्मरण होता है, उसका धन्यवाद करो, अध्याय 98, भजन सहिता अध्याय 98, यहवा के लिए एक नया गिदगाओ, क्योंकि उसने आश्चेर कर्म किये है, उसके दहिने हाथ और पवित्र भुजा ने उसके लिए उद्धार किया है, उसने अन्य जातियों के दुर्ष्टी में अपना धर्म प्रगट किया है, उसने इस्रायल के घराने पर की अपनी करुणा और सच्चाई की सूधी ली, और पुथ्वी के सब दूर दूर देशों ने हमारे परमेश किया हुआ उद्धार देखा है, ये सारे पुथ्वी के लोगों यहोआ का जय जयकार करो, उच्छा पुर्वग जयouched करो, और भजन गाओ, बीना बजाकर यहोआ का भजन गाओ, बीना बजाकर भजन का स्वर सुनाओ, तुरहया और नर सिंगे फुंख फुंख कर यहोआरा जय जय कार करो, समुद्र और उसमें कि सब वस्तुए गर जुठे, जगत और उसके निवासी महाशब्द करे, नदिया तालिया बजाए, पहाड मिलकर जय जय कार करे, यह यहवा के सामने हो, क्योंकि वह पृत्वी का न्याय करने को आने वाला है, वह धर्म से जगत का और देश-देश के लोगों का न्याय करेगा, भजन सहिता अध्याय निन्याननवे, यहवा राजा हुआ है, देश-देश के लोग काप उठे, वह करवो पर विराजमान है, पृत्वी डोल उठे, यहवा स्रियोन में महान है, और वह देश-देश के लोग के ऊपर प्रधान है वे तेरे महान और भाईयोग्य नाम का धन्यवाद करे। वह तो पवित्र है। राजा की सामर्थ न्याय से मेल रखती है। तुही ने सिधाई को स्थापित किया। न्याय और धर्म को याकुब में तुही ने चालू किया है। हमारे परमेश्वर यहुआ को सराहो और उसके चर्णों की चवकी के सामने दंडवत करो। वह तो पवित्र है। उसके याजकों में मूशा और हारुन और उसके प्रायाथना करने वालों में से शमुएल यहुआ को पुकारते थे और वह उनकी सुन लेता था। वह बादल के खंबे में होकर उनसे बाते करता था और वे उसकी चितोनियों को और उसकी दीव हुई विधियों पर चलते थे। हे हमारे परमेश्वर यहुआ तू उनकी सुन लेता था। तू उनके कामों का पल्टातु लेता था। तो भी उनकी लिए एक शमा करने वाला परमेश्वर था। हमारे परमेश्वर यहुआ को सराहो और उसके पवित्र परवत पर दंडवत करो। क्योंकि हमारा परमेश्वर यहुआ पवित्र है। भजन सहीता अध्याए एक सो। भजन सहीता अध्याए एक सो। हे सारी पूत्व के लोगों यहुआ का जैजेकार करो। आनंद से यहवा की आरादना करो, जेजिकार के साथ उसके सन्मुखाओ, निश्चे जानो कि यहवा ही परमेश्वर है, उसी ने हमको बनाया और हम उसी के है, हम उसकी प्रजा और उसकी चराई की भेड़े है, उसके फाटकों से धन्यवाद और उसके आंगनों में स्तूति करते हुए प्रवेश करो, उसका धन्यवाद करो, और उसके नाम को धन्य कहो, क्योंकि यहवा भला है, उसकी करुणा सदा के लिए और उसकी सच्चा एक पीढ़ी से पीढ़ी तक बनी रहती है.